दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं microwave में pizza कैसे बनता है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले Convection में जाना होगा और उसके बाद टेम्परेचर सिलेक्ट करना होगा और इसी बटन में time का भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। time सिलेक्ट कर लेंगे और स्टार्ट करेंगे। तो चलिए पूरा प्रोसेस दिखाऊंगी मैं। और ये हमारे पास pizza बेस है, उसके ऊपर हम अभी टॉपिंग कर लेते हैं। तो अभी हम टोमेटो केचप डाल दिए और शेजवान सॉस, ये दोनों को अच्छी तरह से मिला के हम इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। आज मैं आपको टिप्स के साथ बताऊंगी pizza कैसे बहुत अच्छा बनता है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मेरे वीडियो को अंत तक देखिए। और ये देखिए चीज़ का क्यूब्स, हम दो क्यूब चीज़ इसमें हम सजा दिए और टमाटर भी इसके ऊपर रख लेंगे, मशरूम रख लेंगे। आपके ऊपर जो भी टॉपिंग्स है आप रख सकते हैं। आज मैं बहुत ही सिंपल तरीका से pizza बना रही हूँ। और इसके ऊपर शिमला मिर्च भी रख देंगे। और एक ज़रूरी टिप्स, ये फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आप ये फॉलो करते हैं तो आपका pizza बहुत ही टेस्टी बनेगा, खाने में बहुत अच्छा लगेगा। दो चम्मच रिफाइंड ऑयल हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे तो हमारा pizza बहुत ही टेस्टी लाजवाब खाने में बनेगा। तो चलिए अभी हम इसको microwave करते हैं, बेक कर लेते हैं। तो अभी हम Convection पे जाएंगे। उसके बाद हम टेम्परेचर सिलेक्ट करेंगे 200 डिग्री और थोड़ी 10 सेकेंड रुकने के बाद इसमें time का ऑप्शन आएगा और time सिलेक्ट कर लेंगे 11 मिनट्स। तो 11 मिनट में हमारा pizza बन के रेडी हो जाएगा। हम lower rack रखेंगे microwave में और उसके बाद हम इस ट्रे को रख देंगे और हमें अभी स्टार्ट कर देना है। तो हम स्टार्ट का बटन प्रेस कर लेते हैं। 11 मिनट में हमारा pizza बहुत अच्छी तरह से बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए कुछ ही सेकंड बाकी है, अभी हमारा pizza बन के रेडी हो गया है। तो इस तरह से हम Convection Mode में Pizza बना के रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा pizza बहुत ही अच्छा बन के रेडी हो गया है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और इस तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you.